Good morning everyone, सुभा के 8 बच चुके हैं और समय हो गया है हमारे current affair के discussion का आज की class में हम discuss करते हैं weekly current affair के बारे में जितने इस हफते में important current event हुए हैं उनकी एक quick revision हम आज संडे के दिन करते हैं याद रखेगा पूरे week में हम हर दिन सुभा 8 बजे daily basis पे current affair का discussion करते हैं और संडे का दिन हमने निर्धारित किया है एक quick revision के रूप में और कुछ अगर news कोई छूट गई है तो उसके उपर भी हम discuss करते हैं संडे के दिन में और इसलिए हमने संडे का दिन रखा है weekly current affairs का याद रखेगा आज ही class में हम discuss करेंगे current affairs के बारे में weekly current affairs के बारे में उससे पहले मैं हूरीन महला दोस्तों मेरी education qualification हुई है कुरक्षेत्र इनवर्स्टी से मैंने post graduation किया है computer application में MA public administration में उसके अलावा याद रखेगा teaching experience की बात करते हैं पांच साल से ज्यादा कर teaching experience है और दस हजार से ज्यादा student मुझसे guidance ले चुके हैं जिसमें से 500 से ज्यादा बच्चों के selection हो चुकी है ठीक है यह है मेरी एक quick brief introduction I hope आप सभी लोग मुझसे रूबरू हो चुके हैं क्योंकि हर दिन हम सुभा आठ बजे मिलते हैं आपके अपने प्लाटफॉर्म राइस स्मार्ट एड्व यूट्यूब चैनल पर शुरुआत करते हैं अपनी पहली ही न्यूस है सो पहली न्यूस है हमारी international solar alliance की international solar alliance में क्या हुआ है सो याद रखेगा international solar alliance 2015 के कोप 21 के बाद पैरे सम्मेलन के बाद इसका निर्मान किया गया था इसको बनाया गया था बेसिकली भारत और फ्रांस के लीडिंग रोल के बाद इसको स्थापित किया गया भारत के गुडगाओं यानि हरियाना के अंदर इसका headquarter है अब यहां पर current में क्या है current में basically भारत और फ्रांस वापस से president और co-president basically चुने गए है ठीक है सो याद रखेगा वापस से भारत और फ्रांस basically चुने गए है as a president और co-president ठीक है energy minister R.K. Singh जो है president रहेंगे international solar alliance में और साथ ही यहां पर France जो है co-president के रूप में काम करने वाला है ठीक है अगली न्यूस है हमारी खेल की न्यूस है सो याद रखेगा BCCI के नए president appoint किये गए है इससे पहले सौरफ गांगली यहां पर BCCI के president थे अभी सौरफ गांगली की world cup जब भारत में पहला world cup जीता था उस समय पे उस दौरान यहां पर रोजर बिनी ने सबसे ज्यादा विकेट ली थी तो याद रखेगा सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले थे उसके लावा यह जो है अभी के समय पर BCCI के president चुने गए है याद रखेगा unopposed इनका चुन ठीक है सो हमारे BCCI के नए president कौन है BCCI के नए president है रोजर बिनी board of control for cricket BCCI भारत का board है जिसके द्वारा cricket को regulate किया जाता है funding की जाती है तो याद रखेगा यहाँ पे sports ministry BCCI को fund नहीं करता है ठीक है अगले news के और आगे बढ़ते हैं अभी जो है booker prize दिया गया है booker prize किसके लिए दिया जाता है literary award है ठीक है तो यहाँ पे अगर कोई व्यक्ति England और Ireland के अंदर अपनी कोई publication करता है कोई book लिखता है कोई novel लिखता है यहाँ पे तो उस व्यक्ति वो जो व्यक्ति है वो eligible हो ज अभी जो है 2022 में booker award दिया गया है उनकी किताब the seven moons of Mali Almeida के लिए the seven moons of Mali Almeida के लिए शिरलंकन लेखिका सेहान करनो तालिका को यह award दिया गया है ठीक है तो यह से पहले इनकी पहली किताब चिन्नामन इनकी पहली किताब थे जिससे यह चर्चा में आये थे अभी इनकी जो नई रचना है the seven moons of Mali Almeida के इसनकी किताब है जिसके लिए इनको दिया गया है booker award ठीक है तो याद रखेगा booker award किसके लिए दिया जाता है literary work के लिए दिया जाता है ठीक है उसके बाद भा याद रखेगा पचास में Chief Justice of India कौन होने वाले है डिवाई चंदर चूड किन के जगे पे यू यू ललित की जगे पे फिफ्टित Chief Justice of India कौन होंगे याद रखेगा अभी हमारे जो राष्टपती है राष्टपती के द्वारा appointment होती है Chief Justice of India की इनके द्वारा appoint किया गये है नए Chief Justice ठीक है उसके लावा याद रखेगा कार्यकाल की बात करेंगे तो याद रखें इनका शबत समारो होगा 9 तरिको 9 नवेंबर को होने वाला है और कार्यकाल है 9 नुवेंबर 2022 लेके 10 नवेंबर 2024 तक इनका कार्यकाल रहने वाला है याद रखेगा ये पिछले कुछ दशक से एक यंगर Chief Justice of India है उसके अलावा सबसे ज्यादा कारेकाल वाले सबसे ज्यादा इस पिछले दशक में सबसे ज्यादा कारेकाल वाले जो Chief Justice of India होंगे वो होंगे D.Y. चंदरचूट ठीक है तो ये चीज़ हमें याद रखेगा और Chief Justice of इंडिया कौन होते है Chief Justice of इंडिया बेसिकली उनी को अपॉइंट किया जाता है जो होते है सीनियर मोस्ट जज़ ऑफ सुप्रीम को ठीक है सो सीनियर मोस्ट जज़ को बनाया जाता है Chief Justice of इंडिया जो होंगे इस वर D.Y. चंदरचूट याद रखेगा पचासमे Chief Justice है ठीक है अगली न्यूस है बेसिकली एक स्कीम लांच की गई है One Nation One Fertilizer One Nation One Fertilizer स्कीम को लांच किया गया है अभी प्रधान मंतरी मोदी जी ने इसको लांच किया है ठीक है सो याद रखेगा प्रधान मंतरी भारतिये जन उरवर्क प्रियोजना One Nation One Fertilizer इसके तहत क्या किया जाए बेचेंगी और उस सिंगल ब्रैंड का नाम होगा भारत ठीक है तो पूरे भारत में एक ही नाम से खाद की वित्री वह बेसिकली डिस्रिब्यूशन होगा वित्रित किया जाएगा खाद वो नाम क्या है यहां पे भारत ठीक है अब One Nation एक देश पे एक खाद की जो पॉलिसी है और स्कीम का नाम क्या है प्रधान मंत्री भारतिय जन उर्वरक प्रियोजना ठीक है तो इसके तहत बेसिकली वहारत के जो किसान है उन्हें बेसिकली कम कीमत पे अच्छे न्यूट्रियंट्स वाले खाद उपलब्द करवाए जाएंगे ठीक है तो याद रखेगा क्वा स्यां में हूइ है राट्स रीजनल एंटी टरविस्ट्रों स्क्टर ऑफ … रीजनल एंटी स्क्रट्ड्स चरॉफ में हम इसको रैट्स कहते है रैट्स की मीटिंग कहां पर हुई है अभी नई दिली के अंदर हूई है यह रैट्स का निर्मानмаद था 2004 की अंदर और किस उदेश्य से देखो S.E.O. संघाई कोपरेशन और्गेनाइजेशन की एक पर्मनेंट बॉडी है रैट्स यानि रीजनल एंटी ट्रेरिस्ट स्टक्चर पर्मनेंट बॉडी है याद रखेगा उजबेकिस्तान ताशकंत बेस्ट ये और्गेनाइजेश ना प्रमोट की जा सके या फिर मेंबर कंट्री की जो धरती है किसी भी प्रकार से उग्रवाद को बेसिकली प्रमोट ना करे यही इसका उदेश्य है ठीक है so rats क्या है SEO की permanent body है कहां पे based है ताशकंत based है ताशकंत कहां पे है उजबेकिस्तान के अंदर है उसके लावा याद रखेगा अभी इसकी meeting हुई है मीटिंग कहां पे हुई नई दिल्ली के अंदर इसकी meeting हुई है ठीक है बेसिकली यहां पे international सर पे terrorist को रोकने के लिए terrorist group को control करने के लिए rats का निर्माण किया गया था ठीक है सो basically इस meeting में किया क्या गया है इस meeting के अंदर specifically जो अफगानिस्तान की situation है ठीक है सो अफगानिस्तान की situation है किस प्रकार से यहां पर terrorist group actively यहां पर काम कर रहे है इसके ऊपर चर्चा की गई इस meeting के अंदर थीक है, तो अफगानिस्तान की situation के ऊपर यहाँ पर discussion होई है, ठीक है, अगली news किस्ती है, किस्ते है, अगली news है हमारी France से, France क्या करेगा, France basically directly gas supply करेगा Germany को, पहली बार ऐसा हुआ है, ठीक है, तो पहली बार ऐसा हुआ है, कि France, Germany को directly gas supply करने वाला है, ठीक है, तो याद रखेगा, यह decision लिया गया है, basically, यहाँ पर कि energy को diversify किया जाए, specially, जब Russia, Ukraine का war चल रहा है, Russia, जो gas deliveries है, वो इस war की वज़े से, कहीं न कहीं interrupt हो रही है, so basically, जो other countries है, वो अपने alternative sources की और आगे बढ़ रही है, जिसमें, France ने एक नया decision ल करने वाला है, क्यों करेगा, क्योंकि, रशिया से जो delivery होती थी, gas delivery जो होती थी, Ukraine war के चलते, अभी यह delivery कहीं न कहीं interrupt हो रही है, ठीक है, so अगली news है, हमारी ISSF, ISSF World Championship, ठीक है, so basically, यह जो championship है, इसका आयोजन, Egypt के अंदर किया जा रहा है, ठीक है, so Egypt के अंदर, इसका आयो इशा सिंग, विभूती, भाटिया और नाम्य कपूर की, so इन तीनों को, junior team थी, यह basically, पिस्टल वर्ग में, so पिस्टल वर्ग में, इनको bronze medal मिला है, so भारत की शुरुआत, Egypt के अंदर, ISSF World Championship के अंदर, bronze medal के साथ, इसकी शुरुआत हुई, तो यह दखेगा, इसका आयोज किया जा रहा है, ठीक है, so अगली news है, यहां पर, प्रधान मंत्री मोधी जी, गुजरात के दोरे पे थे, जहां पर उन्होंने कई सारे, प्रोजेक्ट का, इनोगरेशन किया है, foundation stone रखी है, उसके लावा याद रखेगा, कि यहां पर, कई सारे, events यहां पर, इनोगरेशन क अंटोनियो गिट्रेस भी बेसिकली गए हुए थे, तो यहां पर, कई सारे, प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई है, इनोगरेशन हुआ है, जिसके लिए, 15,670 करोड रुपे का, अनुदान दिया गया, प्रधान मंत्री मोधी जी के, दोरा, उसके लावा, यहां पर, जून बेसिकली, क्या है, नाटो जो है, 30 members का एक group है, और बेसिकली, यहां पर, अभी क्या कर रहा है, रश्या ने क्या किया है, यूक्रेन के ऊपर attack किया है, रश्या को counter करने के लिए, नाटो के जो members है, वो aggressively काम कर रहे हैं, जिसके चलते, अभी एक nuclear exercise, जिसका नाम है, स्टेड़ फास्ट स्टेड़ फास्ट नून स्टेड़ फास्ट नून एक्सराइज किसकी है नाटो की एन्वल नुक्लियर एक्सराइज है जिसे हल ही में कंड़क्ट किया गया है ठीक है तो इस एक्सराइज में यहां पे बेसिकली क्या किया जाते है नुक्लियर की जाती है और यहां पे साथी साथ कई सारे flights कई सारे aircraft इसमें शामिल होते हैं इस exercise के अंदर इस बार की जो exercise की उसमें से 30 में से 14 NATO members ने इस exercise के अंदर पार्टिसिपेट किया है ठीक है सो याद रखेगा कि यहां पे 60 aircraft बेसिकली शामिल हुए थे उसके लावा इस exercise में completely nuclear aircraft का इस्तिमाल किया गया था ठीक है सो यह exercise कैसी है annual exercise है और nuclear exercise है नाम क्या है steadfast noon exercise ठीक है सो यह चीज़ याद रखेगा उसके लावा one of the successful mission था NASA का Apollo mission की बात कर रहे है Apollo mission क्या था Apollo mission पहला ऐसा mission था जो human को लेके जाना चाहरा था spacecraft स्पेस के अंदर सो याद रखेगा पहला मानव का जो ऐसा mission था जो मानव को स्पेस में लेके जा रहा था तो यह जो mission था यह किसके द्वारा successful किया गया था एक commander थे जिनका नाम था astronaut James McDavid ठीक है सो astronaut James McDavid जो है इस mission के commander थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है ठीक है इसा mission जो मानव को स्पेस में लेके जाना चाहरा था ठीक है उसके अलावा यहां पर astronaut James McDavid जो 65 का Gemini formation था उसके भी commander रहे थे ठीक है सो इनका हाल फिलहाल में याद रखिएगा निधन हो गया है ठीक है चल अगली न्यूस है हमारी अगली न्यूस किससे है अगली न्यूस जो है हमारे विपक्षी पार्टी कॉंग्रेस से है ठीक है सो कॉंग्रेस के अंदर एक नया बतला हुआ है 24 साल बाद यहां पर गांधी परिवार के अलावा कोई और प्रेजिडेंट बने है सो याद रखिएगा 24 साल बाद कॉंग्रेस का भविश्य चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है सो कॉंग्रेस के नय प्रेजिडेंट इलक्ट हुए है मलिकार जुन खडगे सो याद रखिएगा मलिकार जुन खडगे अब जो है कॉंग्रेस के नय प्रेजिडेंट चुने गए है 24 साल बाद गांधी परिवार के अलावा अगर कोई प्रेजिडेंट बना है तो वो है मलि सिक आरजुन कहड़ तो अगली न्यूस किया है यहां पर प्रधान मंतरी किसान संहीरन किसान संवान संर मेल है तिक है so किसान कि ऑन के अंदर क्या क्या गया प्रधान मंतरी मोधी जी ने देखो PM किसान एक scheme है, जिसके तहट क्या किया जाता है, साल में तीन जो installments है, वो दी जाती है, 6000 रुपे की धनराशी installment में किसको देते है, किसानों को देते है, ठीक है, इस PM किसान सम्मान समेलन के अंदर बार्वी किश्ट दी गई है, बार्वी installment दी गई है, जिसके लिए 16,000 करोड का अनुदान प्रदान मंतरी मोधी जी के द्वारा PM किसान सम्मान समेलन के अंदर दिया गया, ठीक है, इतना सा पॉइंट याद रखना है, PM किसान के लिए यहां पे बार्वी किश्ट जारी की गई, जिसके लिए 16,000 करोड रुपे का अनुदान दिया गया है, याद रखन मेर किसको कहते है, small farmer ऐसे farmer होते हैं, जिनके पास दो hectare से कम भूमी होती है, marginal farmers उनको कहते है, जिनके पास एक hectare से कम भूमी होती है, ठीक है, तो इतना सा point समझना है कि small और marginal farmers को PM किसान के तहत तीन installment के रूप में हर साल 6,000 रुपे का नुदान दिया जाता है जिसकी अभी बारवी किष्ट सरकार के द्वारा जारी की गई है जिसके लिए प्रधान मंत्री मोधी जी ने 16,000 करोड रुपे की धन राशी दी है अगली न्यूस के हमारी देखो अगली न्यूस से पहले इसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इसमें कुछ-कुछ important step लिए गए है important step क्या है कि यहां पर agriculture के अंदर startups को promote किया गया है तो इसके लिए क्या कहा कि एक एग्री startups भी भारत के अंदर बनाये जाएंगे क्या करेंगे क्या एग्री startups क्रिशे के अंदर एक startup culture को promote कर रहे हैं ठीक है उसके अलावा यहां पर 600 प्रधान मंत्री किसान समृधी केंदर भी बनाये जा रहे हैं इन केंदर से प्रधान मंत्री मोधिजी ने distributeds of pm JMA Agriculture कार्ट इन गुज्राथ without प्रधान मंत्री अमृत्यम आईश्वान कार्थ ठीक है तो यह कहे है यह कार्डS बाटे गएनnelle कि स्कीम के तहत प्रधान मंत्री जन अरों योजिना के तहत गुज्रार के door step पे मुख्य मंत्री अमुरुत्यम आयुश्मान कार्ड वित्रित किये गए है, ठीक है, सो याद रखेगा 50लाख Color Printed आयुश्मान कार्ड गुजरात के अंदर बाटे गए है, ठीक है, अगली news है हमारी, अभी क्या हुआ है, chest के अंदर Indian Grand Master अर्जुन ने हरा दिया है नौर्वेजियन मैगनेस कारल सेन को ठीक है तो आज के समय पे कारल सेन जो है एक योध्धा कह लिजिए चेस के तो याद रहें से इसे पहले अर्जुन हार गए किसके द्वारा इंडियन ग्रैंड मास्टर आर्जुन एरिगासी के द्वारा यहां पर मैगनेस कार्लसेन को वर्ल चेस्ट चेंपियंशिप के अंदर हरा दिया गया है ठीक है अगले न्यूस के ऊपर आगे बढ़ते हैं प्रधान मंत्री जी ने क्या निर्माण किया जाएगा ठीक है सो 75 डिज्टल यूनिट का निर्माण किया जाएगा ठीक है सो याद रखेगा 75 डिज्टल बैंकिंग यूनिट डिज्टल बैंकिंग यूनिट का निर्माण किया जाएगा कितने जिले के अंदर 75 डिस्टिक्स के अंदर उसके लावा याद र इंक्यूजन ठीक है तो यहाँ पे भारत के अंदर पच्चातर जिलो के अंदर 75 डिस्टिक में 75 डिजिटल बैंकिंग यूनिट का निर्माण किया जाएगा तो यहाँ रखेगा इस बार के बजट में भी हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीता रमंची ने बजट के दुरान कहा था कि भारत के अंदर क्या बनेंगे डिजिटल बैंकिंग यूनिट का निर्माण किया जाएगा उदेश के है भारत के अंदर डिजिटल फाइनेंशल इंक्लूजन को लेके आना लोगों को डिजिटली लिट्रेट बनाना यहां पर मुख्य उदेश है डिबी यू का डिबी यू का है डिजिटल बैंकिंग यूनिट कितनी बनाए जाएंगी 75 कितने डिस्टिक्स में 75 में ठीक है अभी क्या हुआ है प्रधान हमारे जो होम मिनिस्टर है अमिच्छा जी उन्होंने भारत के सब्सक्राइब यूनियन फाइन्स मिनिस्टर है उन्होंने पहला हिंदी वर्जन अमिबी यूनियन फाइन्स मिनिस्टर निर्मिला सीता रमण जी वर्ड बैंक के जो प्रेजिडेंट है डेविड मेल पैस इनसे इनकी एक मिटिंग हुई है मिटिंग किस से रिलेटिड है भारत के अंदर अगर हम बात करें वर्ड बैंक में जो सबसे बड़ा इशू रहता है WTO में वर्ड बैंक में भारत जो है गरीब लोगों को क्या करता है सबसीडी देता है ठीक है जो भारत जो सबसीडी दे रहा है अपने वल्नरेबल हाउस होल्ड को और जो टार्गेटेड सपोर्ट है ठीक है सो बेसिकली यहां पर जो हमारी सबसीडी दी जाती है इस सबसीडी के ऊपर वर्ल्ड बैंक और वर्ल अभी हमारी finance minister ने मुलाकात की किस से related subsidy के issue के से related ठीक है तो अगला question है अगला question क्या है कि हमारा राजसान का रंथम वो tiger reserve से एक tiger shift किया गया कहां पे सरिस्का tiger reserve के अंदर सरिस्का tiger reserve जो है one of the successful place है जहां पे successfully tigers को relocate किया गया है इससे पहले भी सरिस्का में tigers को relocate किया गया है अभी क्या हुआ है अभी t113 tiger का नाम क्या है t113 t113 tiger को relocate किया गया कहां पे सरिस्का tiger reserve के अंदर सरिस्का tiger reserve है राजस्तान के अलवर जिले के अंदर इससे पहले यहाँ पे 24 टाइगर्स थे ठीक है जिसमें से 10 फीमेल टाइगर, 7 मेल टाइगर और 7 यहाँ पे कब से ठीक है अगली न्यूस किस से है, अगली न्यूस है हमारी अग्रीकल्चर से ही रिलेटेड दो जर तेइस चौबिस के लिए 6 फसलों का MSP बढ़ाया गया है और उसमें सबसे ज़्यादा मसूर की डाल यानि लैंटिल्स के दाम बढ़ाये गए है, 500 रुपे बढ़ाये गए है याद रखेगा CACP, Commission for Agricultural Cost and Prices ने जितनी रिकमेंडेशन दी थी, वो सारी रिकमेंडेशन यहाँ पे Cabinet के द्वारा Accept कर ली गई है, जब भी MSP minimum support price की बात होती है, वो किसके द्वारा recommend किया जाएगा, कितनी चेंज होगा, कितना वरिधी करना है CACP recommendation देता है, Cabinet उसको approval देता है and then further वो implement हो जाता है, ठीक है, सो यहाँ पे 9% विरिधी की बात कही गई थी, किसके अंदर 6 फसलों के अंदर, ठीक है, सो याद रखेगा, 2023 के लिए, 2023 के सीजन के लिए, रभी की 6 फसलों के MSP को बढ़ाया गया है, सबसे जादे यहाँ पे किसको बढ़ाया, किसके दाम बढ़ाया गए है, lentils के दाम बढ़ाया ठीक है अगली न्यूस किसे है, अगली न्यूस है, एक Integrated Pensioner Portal, ठीक है, सो सिंगल विंडो है, जहाँ पे Pensioners की समस्याओं का निदान किया जाएगा, ठीक है, सो इस Portal को कहाँ पे लांच किया गया, अनुभव Award Ceremony के अंदर, ठीक है, अनुभव Award Ceremony किससे संबन दित है, अनुभव एक Portal है, अनुभव Portal बेसिकली 2015 के अंदर लांच किया गया था, अनुभव Portal कैसे है, अनुभव एक ऐसा Portal है, जहां पे जो हमारे Retired Officers है, जो Retired Employees है, वो अपने-अपने Experiences को इस अनुभव Portal के उपर लिख सकते हैं, ठीक है, अनुभव Portal के उपर जितने भी लेख लिखे गए हैं, उसमें से जो Maximum को Award दिया गया है, ठीक है, यहां पे एक Ceremony का आयोजन हुआ, अनुभव Award Ceremony, जो बेसिकली Department of Pension and Pensioners Welfare के द्वारा, नई दिल्ली के अंदर आयो समस्याइं होंगी, वो सारी के समस्याइं इस Portal पे जाने के बाद ने उसका solution कर दिया जाएगा, ठीक है, तो उसके लावे एक चीज़ और याद रखिए, 2020, 2021 और 2022 के अंदर जितने भी अनुभव Portal के उपर लेख लिखे गए हैं, उनके लिए यहां पे सम्मानित उनको किया अनुभव Award Ceremony के अंदर, जिसका आयोजन का हुआ था, नहीं दिलनी के अंदर, ठीक है, तो इतनी सी चीज़े मुझे discuss करनी थी, इस Weekly Current Affair के अंदर, आज के लिए केवल इतना ही, उसके अलावा, दिवाली की सभी को हार्दिक शुब कामनाई, राइस स्मार्ट एड़ चानाईर जिलनी स्मार्ट लगा सूग्वास निवाल्नी झालाइक शिति हैं।